तो आदाब, गुड इवनिंग, नमस्कार। रात के नौ बज चुके हैं और एक बार फिर मैं आपके सामने हाजिर हूँ एक नई कहानी के साथ। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे, crime Tak की पूरी फैमिली अच्छी होगी। आ, कल परसों दो तीन स्टोरी को लेकर बहुत सारे सवाल हैं मेरे पास। आ, कोशिश करूँगा उनका आखिर में जवाब दूँ, क्योंकि आज पहले जो नई कहानी है वो आपके सामने रखूँ। इस कहानी को लेकर भी पिछले कई महीनों से बहुत सारे लोगों ने आ, अपने अपने सुझाव दिए थे। आज इस कहानी को सुनाने का मकसद ये है कि कल बल्कि परसों आ, मैंने आपको हामिद अंसारी की कहानी सुनाई थी, जो pakistan की जेल में छः साल तक रहा और एक लड़की के इश्क में पढ़कर वो बिना वीज़ा के pakistan तक पहुंच गया और फिर पाकिस्तानी आर्मी ने उसे हिंदुस्तानी जासूस करार दिया और तीन साल तक गैर कानूनी तरीके से रखा गया और तीन साल की सज़ा हुई। छः साल की सज़ा काटने के बाद तीन दिन पहले वो हिंदुस्तान लौटा है। तो कायदे से हामिद अंसारी जासूस नहीं था, आ, बल्कि ये कहें कि वो एक आशिक था और आशिकी में सरहद पार कर गया था। शायद वो दिल और सरहद के बीच के फ़र्क को समझ नहीं पाया और इसीलिए गलती कर बैठा। लेकिन आज जो कहानी है वो सचमुच एक जासूस की है और ये वो कहानी है जो बहुत सारे सवाल खड़े करती है पूरे सिस्टम पर, सरकार पर, हमारी खुफिया एजेंसी पर और जासूसी दुनिया पर भी। ये नाम शायद सभी जानते हैं, ravindra kaushik। और इस नाम को एक और जो अभी हाल में ज़्यादा सुर्खियाँ मिली थी वो तब जब कुछ साल पहले सलमान खान की फिल्म आई थी ek tha tiger. Actually ये इस फिल्म का नाम और इस फिल्म की जो हालांकि कहानी अलग थी, प्लॉट अलग था, लेकिन इंस्पायर पूरा जो है जो इस कहानी को लिखी गई थी और इस इसका ख़ास तौर पर नाम वो इसी ravindra kaushik से प्रेरित था, क्योंकि ravindra kaushik को black tiger का खिताब मिला था और ये खिताब किसी और ने नहीं बल्कि उस वक्त की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने दिया था। और वो क्यों दिया गया था black tiger का खिताब, ये आप जब पूरी कहानी आप सुनेंगे समझेंगे तब आपको पता चलेगा। बट मैं ravindra kaushik की कहानी सुनाऊं उससे पहले बहुत सारे लोगों के मन में एक सवाल हमेशा रहता है और crime Tak के इसी प्लेटफॉर्म पे कई बार लोगों ने मुझसे पूछा भी है, तो मैं थोड़ा सा वो आपको डिटेल में बता दूं कि ये जासूसी दुनिया होती क्या है और जासूस होते क्या हैं और इनको लेके सरकार के हमारे नज़रिया क्या होता है। हर मुल्क की अपनी अपनी एजेंसियां होती हैं, अपने अपने जासूस होते हैं और ये किसी से ढकी छुपी बात है नहीं।
जैसे जो भी खुफिया एजेंसी किसी भी कंट्री की होती है, चाहे वो सी आई हो, के जी बी हो, एम आई सिक्स हो, मोसाद हो, I S I हो, RAW हो, तो ये सारी खुफिया एजेंसियाँ अलग अलग कंट्री की, और ये लोग काम करते हैं जासूसी की दूसरे मुल्कों में जाकर। एक तो होते हैं जो इनके अपने जैसे डिपार्टमेंट के लोग होते हैं, और एक जो जासूस होता है या जिसे कई बार अंडरकवर एजेंट भी बोलते हैं, वो करते तो काम है एजेंसी के लिए, लेकिन उसमें एक अजीब सी शर्त होती है कि अगर आप जासूसी करते हुए किसी दूसरे मुल्क में पकड़े गए तो फिर हम आपको डिसोन कर देंगे, हम आपको पहचानेंगे नहीं, हम आपको मतलब ज़्यादातर मामलों में होता है कि किसी तरह की आपको मदद नहीं करेंगे। तो एक तरह से उसकी ज़िंदगी जो है वो अजीब होती है एक जासूस की। और ऐसे कई केस हैं जिसमें पकड़े जाने के बाद गवर्नमेंट ने उसके लिए कुछ नहीं किया, उसकी रिहाई के लिए कुछ नहीं किया। और यही चीज़ ravindra kaushik के साथ भी हुई, जिसे BLACK TIGER तक का खिताब दिया था देश की प्राइम मिनिस्टर ने। उसका आखिरी वक्त कैसे गुजरा, उस क्या कुछ हुआ, तो ये एक अफसोसनाक कहानी है। लेकिन ये एक मतलब देशभक्ति की अगर मिसाल भी कहूँ इस कहानी को तो भी गलत नहीं होगी, क्योंकि देशभक्ति का जिसके अंदर जज्बा होता है वही शायद ऐसे कदम उठाते हैं, आम आदमी के बस की बात नहीं है। और ravindra kaushik को ये सारी सच्चाई मालूम थी, उसके बावजूद उसने देश की हिफाजत के लिए, देश के लिए अप, अपनी कुर्बानी दी। ravindra kaushik Rajasthan के श्री गंगानगर इलाके का रहने वाला एक शख्स, बचपन से उसे थिएटर का बड़ा शौक़ था, एक्टिंग का बड़ा शौक़ था। जैसे जैसे बड़ा हुआ, फादर उसके एयरफोर्स में थे, घर में चार भाई बहन, जिसमें वो दूसरे नंबर पर सबसे बड़ी बहन थी एक। और वो श्री गंगानगर के ही कॉलेज से उसने फिर बीकॉम किया। और कॉलेज जाते जाते तब तक वो बहुत सारे थिएटर करता था, थिएटर का शौक़ था। और ravindra kaushik की, की शक्ल जो है वो काफ़ी स्मार्ट, और उस वक्त लोग कहते थे कि विनोद खन्ना है वो, विनोद खन्ना से शक्ल बहुत मिलती थी। तो थिएटर का ही शौक़ था और थिएटर ही वो किया करता था। लेकिन थिएटर में भी ज़्यादातर जो रोल जो प्ले करता था वो देशभक्ति के, कभी फौजी जवान के, कभी सिपाही के, इस तरह के रोल ज़्यादा पसंद थे। तो देशभक्ति का जज्बा भी था, घर में भी एक चूँकि फादर एयरफोर्स में, तो सोच समझ कुछ वैसी ही थी, तो वो भी कुछ करना चाहता था देश के लिए, शुरू से ही उसके अंदर ये मिजाज था।
कॉलेज पास जब ये बीकॉम कर चुका उसी साल, ये बात है 1975 की। 1975 में एक प्ले था लखनऊ में, और लखनऊ में प्ले के दौरान जब वो प्ले कर रहा था तो उसमें एक भारतीय फ़ौज का रोल प्ले कर रहा था, और उसको उस वक्त चीन के साथ हम जंग हारे थे, तो उसमें ये दिखाया गया था कि कैसे एक आर्मी का जवान चीनी फ़ौज के कब्ज़े में आ जाता है और चीनी फ़ौज उससे राज उगलवाने के लिए उसे बुरी तरह टॉर्चर करती है, और वो पूरी तरह से टॉर्चर हो रहा है। और ये किरदार निभाया ravindra kaushik ने और बहुत खूबसूरती से निभाया। जब ये प्ले हो रहा था लखनऊ के जिस थिएटर हॉल में, वहाँ पर RAW के कुछ एजेंट बैठे हुए थे और कहते हैं कि जब श्री गंगानगर में ये पढ़ाई कर रहा था और तब भी वहाँ पे प्ले होता था ravindra kaushik, तब भी RAW की नज़र इसके ऊपर थी, क्योंकि एक्टिंग बहुत अच्छी करता था ravindra kaushik और RAW की नज़र थी। अच्छा, आम तौर पर जासूसी के लिए जो हमारी एजेंसी है वो वैसे लोगों को चुनती है, प्रेफरेंस देती है जो बॉर्डर के आसपास रहते हो। श्री गंगानगर भी बॉर्डर के पास है pakistan से इधर, तो ऐसे लोगों को और ऐसे नौजवान को जिनके अंदर राष्ट्रभक्ति का जज्बा हो, बॉर्डर के करीब हों, इन लोगों को ज़्यादा इन पे नज़र होती है। तो RAW की नज़र श्री गंगानगर से ही थी, इस प्ले के ज़रिए और बाकी अपने उनके जो इन्फॉर्मर थे उसके ज़रिए। और RAW को चाहिए भी था कि इस तरह का जो किरदार असली ज़िंदगी में असली किरदार निभा सके। तो लखनऊ में प्ले के दौरान में RAW के कुछ लोगों से मुलाकात हुई। पहली बार वो ravindra kaushik के सामने आए और उन्होंने कहा कि तुमने बहुत ही ज़बरदस्त एक्टिंग की है, लेकिन ये थिएटर में प्ले में इस तरह की जो तुम एक्टिंग कर रहे हो, अगर तुम्हारे अंदर सच में कुछ देश के लेकर गुजरने का जज्बा है तो तुम दिल्ली में आकर मिलो, तुम्हारे लिए हमारे पास एक काम है। ravindra kaushik ने कहा ठीक है। तो 75 के एंड में ही ravindra kaushik दिल्ली पहुंचता। तब तक उसे मालूम नहीं था कि कौन सा काम है और ये लोग क्या हैं और RAW क्या है, RAW का नाम तक नहीं सुना था। जब वो दिल्ली आता है तब फिर दो लोग मिलते हैं, उससे बातचीत होती है, फिर उसको RAW के दफ्तर ले जाया जाता है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग जो <clears throat> RAW। पहली बार उसे तब पता चलता है कि हमारे जो देश की एक खुफिया एजेंसी है उसका नाम RAW है। और RAW के अफसर उसको पहले पूरी दुनिया में अलग-अलग जो जासूसों ने कारनामे किए थे हमारे, उनके किस्से कहानियाँ सुनाते हैं, जिससे वो बड़ा प्रभावित होता है।
फिर RAW ऑफ़र देती है कि तुमको अगर जासूस बनना है तो बताओ, ये देश के लिए है। बिना सोचे समझे ravindra kaushik हामी भर देते हैं और तैयार हो जाते हैं। इसके बाद अब ट्रेनिंग की शुरुआत होती है और ये सब कुछ जो हो रहा था, ravindra kaushik को पहली चीज़ ये बताई गई थी कि वो अपने घर में भी नहीं बताएगा कि वो क्या करने जा रहा है, बल्कि बिल्कुल इसको खुफिया रखना है। इसके बाद ट्रेनिंग शुरू होती है। अमृतसर और पठानकोट के इलाके में RAW के कुछ अपने दफ्तर और बाकी चीज़ें थीं जहाँ पे ले जाकर, और फिर दिल्ली में, तो अमृतसर और पठानकोट, दिल्ली, यहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है ravindra kaushik को। ravindra kaushik की पंजाबी बहुत अच्छी थी और pakistan के ज़्यादातर इलाकों में पंजाबी ज़्यादा बोली जाती है। तो पहला हर्डल यहाँ पार हो गया था कि ये पंजाबी चूँकि बेहतर बोलता है तो वहाँ पे ज़्यादा घुलने मिलने में मुश्किल नहीं आएगी। लेकिन दिक्कत ये थी कि pakistan में जाकर रहना है एक अंडरकवर एजेंट के तौर पर, तो फिर उर्दू आनी चाहिए, लिखना भी, पढ़ना भी, बोलना भी, और वहाँ रहना है तो आपको फिर नाम, पहचान सब कुछ बदलना होगा। तो फिर बाकायदा ravindra kaushik को उर्दू की तालीम दी जाती है, अरबी, कुरान शरीफ ये सब पढ़ाया जाता है, नमाज कैसे पढ़ते हैं, नमाज में क्या पढ़ते हैं ये सिखाया जाता है। तो पहले चरण में, पहले फेज़ में ये बेसिक ट्रेनिंग दी जाती है कि एक pakistan में आम मुसलमान कैसे बोलता है, कैसे रहता है, कैसे खाता है, कैसे उठता बैठता है, कैसे नमाज़ पढ़ता है, कैसे कुरान शरीफ पढ़ता है, सलाम दुआ कैसे होता है, ये सारी बेसिक छोटी छोटी जानकारी। तो बाकायदा ये अरबी और कुरान और नमाज इन सब की तालीम जो है वो RAW की तरफ से <clears throat> मौलाना के ज़रिए दिलाई जाती है। इसी के साथ साथ दूसरे फेज़ में फिर उसे pakistan के नक्शे के बारे में जानकारी दी जाती है कि pakistan के शहर कौन-कौन से हैं, वहाँ की ज़ुबान कौन-कौन सी है, वहाँ के नेता कौन-कौन से हैं। तो बेसिक एक हिस्ट्री वो pakistan के बारे में बताया जाता है। देन इसके बाद जासूसी की जो बेसिक चीज़ें होती हैं वो स्पाई वो सिखाया जाता है। साथ में हथियार कौन-कौन से कैसे होते हैं, हथियार की ट्रेनिंग दी जाती है। और आखिर में जो सबसे बड़ी चीज़ थी वो ये थी कि <clears throat> चूँकि RAW ये मान कर चल रही थी कि ravindra kaushik को pakistan में जाकर लंबे वक्त तक रहना है, और जो अंडर कवर एजेंट होते हैं, एक तरह से आप कई फिल्मों में भी आपने देखा होगा, एक स्लीपर सेल भी हम लोग कहते हैं। स्लीपर सेल का मतलब ये होता है वो कहीं पे आप उसको किसी शहर में या किसी मुल्क में भेज दो और वो वहाँ आम लोगों के बीच में घुल मिल के रहेगा, उन्हीं जैसा रहेगा, आम वो नौकरी भी करेगा, शादी भी करेगा, उसके बच्चे भी होंगे।
और जब उसकी ज़रूरत होगी तब वो सपोर्ट करेगा, मदद करेगा, इन्फॉर्मेशन देगा। ये स्लीपर सेल का काम होता है। तो स्लीपर सेल जैसा ही मामला अपने अंडर कवर एजेंट का भी होता है। तो एक तो शॉर्ट टर्म होता है कि आपको किसी मिशन पे भेजा गया जासूसी के लिए, मिशन कंप्लीट, आप वापस आ गए। एक होता है लॉन्ग टर्म परमानेंट, आप स्पाई, आपको इस मुल्क, एक मुल्क में भेज दिया गया, अब आपको वहीं रहना है और वहाँ रहकर आपको सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है। तो रविंद्र कौशिक की अदाकारी की महारत को देखते हुए ये तय किया गया कि इसे लॉन्ग टर्म के लिए pakistan में रहना है और इसीलिए बाकायदा उसकी एक नई पहचान बनाई गई। उसे तमाम एक मुस्लिम रीति रिवाज, मुस्लिम रहन सहन क्या होता है, ये सारी ट्रेनिंग देने के बाद कंप्लीट हो गया। तो एक सिर्फ आखिरी चीज़ बची थी और कोई रिस्क नहीं लिया सकता था। तो यहाँ तक कि फिर रविंद्र कौशिक का ख़तना भी किया जाता है ताकि वो पूरी तरह से मुसलमान साबित हो। जब ये पूरी ट्रेनिंग पूरी हो जाती है, उसके बाद रविंद्र कौशिक को छः सात अलग अलग पहले मुल्कों में ट्रायल के तौर पे भेजा जाता है और बहुत छोटे मोटे असाइनमेंट दिए जाते हैं। वो सारे असाइनमेंट को कामयाबी के साथ पूरा करता है। इस छः सात कंट्री में भेजने के दौरान उसको pakistan भी भेजा जाता है, तो वो pakistan में भी कामयाब हो जाता है। और जो ऐसी जगहों पे भेजा जाता है उसमें दो तीन चीज़ें थी। एक तो असाइनमेंट दिया गया, दूसरा आप अपना नेटवर्क बनाते हैं, आपकी जो खबरी हैं उनको पहचानते हैं <coughs> और अपने लिए सोर्सेज तलाशते हैं। तो ये बेसिक काम जासूसी में होता है। तो ये छः सात कंट्री में सारे मिशन कंप्लीट करने के बाद दो साल का वक्त निकल चुका था। 1975 में से ट्रेनिंग शुरू हुई, उसके बाद छः सात मुल्क भेजा गया। 1977 आते आते जब सारे मिशन पूरे हो गए तब RAW पहली बार ये डिसाइड करती है कि अब रविंद्र कौशिक को pakistan भेजना है और वो pakistan में ही रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए और वहाँ रहकर <clears throat> वो सारी जानकारी देगा। अब pakistan में क्यों और रविंद्र कौशिक को ही क्यों, इसकी दो वजह थी। पैंसठ और इकहत्तर की जंग pakistan के साथ हमारी हो चुकी थी। इकहत्तर में बांग्लादेश को बना दिया, pakistan की हालत ख़राब, वो गुस्से में बदला भी लेना चाहता था। तो इन दो जंगों के बाद हर मुल्क ये काम करती है, हमने भी यही किया कि अगर अगली बार फिर pakistan जंग के लिए तैयार हो, जंग छेड़ दे, तो हमें उनकी इस्टेब्लिशमेंट, ख़ास तौर पर डिफेंस, फ़ौज, इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो अगर हम वहाँ अपने लोगों को कहीं फिट कर दें तो बहुत सारी जानकारी मिल सकती है। तो इसी सोच के तहत रविंद्र कौशिक को pakistan भेजने का फैसला किया गया था पैंसठ और इकहत्तर की जंग के बाद। तो पचहत्तर में ट्रेनिंग शुरू होती है, सतहत्तर तक सारा काम हो जाता है। सतहत्तर के बाद pakistan रविंद्र कौशिक को भेजा जाता है एक नए नाम, नई पहचान के साथ। उस वक्त जो जब भेजा गया था तब ये कह रहे थे कि चूँकि अब ravindra kaushik जैसे ही pakistan में अब जाएगा 1977 में, तो वो ravindra kaushik नहीं रहेगा और वो हिंदू भी नहीं रहेगा। फिर उसको अपने आप को पूरी तरह से एक मुसलमान दिखाना है, उसी मज़हब में ढलना है ताकि किसी को शक ना हो। तो इसलिए उसका नया नाम जब वो pakistan उतरता है तो उससे पहले RAW यहाँ से उसके लिए नई आईडी कार्ड, pakistan के राशन कार्ड, सब कुछ तैयार था और एजेंसी ये सब चीज़ें बड़ी आसानी से कर लेती हैं। तो अब ravindra kaushik जब pakistan की सरज़मीन पर कदम रखता है तब वो ravindra kaushik उसी दिन से उसकी सारी पहचान वो एक तरह से हिंदुस्तान में ही दफन करके चला गया। और pakistan की सरज़मीन पर उतरने के बाद अब ravindra kaushik से उसका नाम बदलकर नबी शाकिर, नबी अहमद शाकिर ये रख दिया जाता है। तो ravindra kaushik अब नबी अहमद शाकिर हो चुका था। वहाँ जाने के बाद चूँकि पहले से ही RAW ने सारा इंतज़ाम कर रखा था, आ, उसके लिए उसका अपनी पहचान पत्र, उसका अपना राशन कार्ड, सब कुछ था और आम लोगों की तरह उसे रहना था। बदले में यहाँ पे पहले ये हो चुका था कि तुम्हें पैसे दिए जाएंगे, लेकिन ऐसे कामों के लिए सिर्फ पैसे मायने नहीं रखते, वहाँ पे देशभक्ति का जज्बा भी मायने ज़्यादा रखता है मायने। तो जब ये pakistan गया, उससे पहले, जाने से पहले आ, ravindra kaushik ने अपने घर वालों को भी नहीं बताया कि वो pakistan जा रहा है, क्योंकि ये डील और शर्त थी कि किसी को भी ये बात पता ना चले। तो उसने घर वालों से ये कहा कि उसको एक दुबई में नौकरी मिल गई है और वो दुबई नौकरी करने के लिए जा रहा है। ये कहकर ravindra kaushik घर से निकला और pakistan पहुंच गया। नबी अहमद शाकिर के नाम से कराची पहुंचने के बाद जो RAW के अपने सपोर्ट थे वहाँ पे, वो उनसे थोड़ी शुरुआती मदद मिली। उसके बाद वो अब वहाँ पे आम पाकिस्तानियों के बीच घुल मिलकर आम पाकिस्तानी बन जाता है। और अब यहाँ से उसकी जासूसी की दुनिया के सफ़र की शुरुआत होती है। लेकिन जितना RAW ने सोचा था, ravindra kaushik उससे कहीं ज़्यादा तेज़ और उससे कहीं ज़्यादा होशियार और बहुत तेज़ी से काम करने वाला एक जासूस निकला। pakistan पहुंचने के बाद नबी अहमद शाकिर के नाम से, हाँ, जब ये pakistan पहुंचा ravindra kaushik तब उसकी उम्र थी 23 साल, सिर्फ 23 इयर्स। 1952 की पैदाइश थी, 1975 में ट्रेनिंग हुई थी, बल्कि 23 या 25 साल थी शायद। वहाँ जाने के बाद कराची के लॉ कॉलेज में ravindra kaushik एडमिशन ले लेता, मतलब नबी शाकिर अहमद के नाम से। और यहाँ से ऑलरेडी वो बीकॉम में ग्रेजुएशन कर चुका था, लेकिन pakistan पहुँचने के बाद वो लॉ कॉलेज में एडमिशन लेता है कराची के और फिर लॉ की डिग्री हासिल करता है।
लॉ की डिग्री हासिल करने के बाद, बाकायदा पूरी पढ़ाई करने के बाद, ग्रेजुएशन करने के बाद, एक दिन अचानक <clears throat> अब उसे वहाँ चूँकि जासूसी करनी थी, उसके तरीके ढूँढने थे, निकालने थे। एक ऐसा काम करता है ravindra kaushik जिसकी उम्मीद यहाँ पे RAW को भी नहीं थी, और बल्कि ये दुनिया में सबसे मुश्किल काम में से एक काम है किसी जासूस के लिए जो अब ravindra kaushik करने जा रहा था। एक दिन ग्रेजुएशन लॉ की डिग्री लेने के बाद अचानक वो pakistan के एक उर्दू के न्यूज़पेपर में देखता है कि एक इश्तेहार छपा है और उसमें पाकिस्तानी आर्मी के लिए वैकेंसी थी। जैसे हम लोगों के यहाँ भी छपता है, आ, आर्मी के लिए जब भी वैकेंसी आती है तो अखबारों में विज्ञापन आता है, ऐड आता है। तो pakistan के एक अखबार में इश्तेहार आया कि पाकिस्तानी आर्मी में लोगों की ज़रूरत है। ravindra kaushik को लगता है कि इससे अच्छा मौका नहीं होगा, वो फ़ौरन अप्लाई करता है और किस्मत देखिए कि पाकिस्तानी फ़ौज में उसका सिलेक्शन हो जाता है। अब ravindra kaushik नबी अहमद शाकिर के नाम से पाकिस्तानी आर्मी का हिस्सा हो चुका था। जब ये खबर यहाँ मिलती है RAW को तो जाहिर सी बात है खुशी का ठिकाना नहीं, क्योंकि एक होता है बाहर से जासूसी करना, बाहर से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, एक होता है उसी आर्मी के अंदर घुस जाना जिस आर्मी के अंदर से आपको खबर निकालनी है। इसके बाद आर्मी में वो नौकरी करता रहता है, धीरे धीरे उसकी तरक्की भी पाता रहता है, प्रमोशन होता रहता है। और प्रमोशन पाते पाते नबी अहमद शाकिर एलियस ravindra kaushik पाकिस्तानी आर्मी में मेजर के पद तक पहुंच जाता है। और ये बड़ी बात थी, क्योंकि मेजर के पद पर पहुंचने का मतलब है आप बहुत सारी जानकारी, बहुत सारी चीज़ें आप दे सकते हैं। इसके बाद जब वो मेजर के पोस्ट तक पहुंच गए, फिर वो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन RAW तक भेजना शुरू करते हैं और कहते हैं कि उससे हिंदुस्तान को बहुत फ़ायदा हुआ था, जिसमें मेन जो इन्फॉर्मेशन जिस पर सबसे ज़्यादा काम किया ravindra kaushik ने, जिसकी वजह से black tiger का खिताब खुद इंदिरा गांधी ने दिया। एक तो ये कि पाकिस्तानी आर्मी का हिस्सा बनना, एक हिंदुस्तानी जाकर pakistan में रहता है और सब कुछ करता है। एक एटॉमिक पावर स्टेशन जो pakistan का एटॉमिक पावर स्टेशन, उसके बारे में बहुत सारी जानकारी, वहाँ के डिफेंस के बारे में बहुत सारी जानकारी और अपनी हिफाजत के लिए वहाँ की सेना क्या कर रही है उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन। जब पाकिस्तानी आर्मी ज्वाइन किया ravindra kaushik ने, इसी दौरान में पाकिस्तानी आर्मी के ही एक आ, में काम करने वाले एक अफसर की बेटी जिसका नाम अमानत, उससे रविंद्र कौशिक को प्यार हो जाता है। अब जब लॉन्ग टर्म के लिए आप किसी मुल्क में जासूसी करने जाते हैं तो उसमें एक ये भी है स्लीपर सेल या फिर जो अंडरकवर एजेंट है कि आपको किसी, कोई आप पे शक ना करे कि आप उस मुल्क के नहीं हैं या आप जासूस हैं। तो उसमें जो बेसिक चीज़ें बताई जाती है उसमें बाकी नाम, पहचान, ये धर्म, ये सारी चीज़ें तो होती है। साथ साथ ये भी होता है कि अगर आप लोकल लड़की से शादी कर लें तो फिर और भी ज़्यादा लोगों को शक करने का मौका नहीं मिलता, यकीन करते हैं। तो यहाँ पे ये था कि उल्टा रविंद्र कौशिक को प्यार हो गया और उसने फिर रॉक तक ये मैसेज पहुँचाया कि अगर मैं शादी कर लेता हूँ तो एक तो है कि लोगों को शक नहीं होगा और दूसरा वो भी पाकिस्तानी आर्मी से जुड़े हुए जिसकी बेटी है। लेकिन एक सच ये भी था कि ख़ुद रविंद्र कौशिक को उस लड़की से प्यार हो गया था अमानत से और वो शादी करना चाहता था, लेकिन बिना रॉ की परमिशन के शादी मुमकिन नहीं थी। इसलिए उसने बताया कि यहाँ पे लोगों का यकीन और दिल जीतने के लिए शादी करना ज़रूरी है। तो रॉ ने भी फिर कहा, चूँकि ऐसा पहले भी कई केस में हो चुका था, तो रॉ ने हरी झंडी दे दी। इसके बाद बाकायदा रविंद्र कौशिक उर्फ नबी अहमद शाकिर ने अमानत से निकाह किया। इसके बाद इनका एक बेटा हुआ जिसका नाम अरीब रखा गया। और बीवी तक को पता नहीं था, मतलब अमानत तक को, कि रविंद्र का ये जो नबी अहमद शाकिर है इसका असली नाम रविंद्र कौशिक है, ये हिंदुस्तानी है। जब उसने अपने घर तक नहीं बताया तो फिर वो कैसे बताता, तो बताया नहीं। इसी बीच में <clears throat> करीब चार पाँच साल गुजर गए। पहली बार अब यहाँ पे इस घर में घर वाले परेशान थे, दुबई में बेटा बता कर गया नौकरी करने के लिए, लेकिन आ नहीं रहा मिलने के लिए। बीच बीच में ख़त ज़रूर आता था। 1981 में श्री गंगानगर में रविंद्र कौशिक के छोटे भाई की शादी थी और उसे ये बात पता थी और वो उस भाई से बहुत प्यार करता था और वो चाहता था कि उस शादी में शामिल हो। तो रॉ से बात की, फिर रॉ ने इंतज़ाम किया। आप चूँकि एक तो आप पाकिस्तानी आर्मी में हो और आप हिंदुस्तान आते हो शादी करने के लिए, तो जिस तरीके से हमारी जासूस वहाँ होते हैं उनके भी यहाँ होते हैं, तो इसमें रिस्क बहुत था कि अगर वो आता है और यहाँ पे शादी में शामिल होता है और कहीं ये बात लीक हो गई तो उसके लिए बहुत बड़ा काफ़ी मत्था पच्ची होती है, फिर प्लानिंग की जाती है। तो कहते हैं कि रविंद्र कौशिक उम्रा करने के नाम पे सऊदी अरब जाता है, फिर वहाँ से दुबई, और दुबई के रास्ते फिर अपनी रॉ जो है उसको चोरी छुपे हिंदुस्तान लेकर आती है। और pakistan में ये किसी को पता नहीं कि वो हिंदुस्तान जा रहा है। pakistan में जो छुट्टी ली आर्मी से और वो वो सारा ये था कि उम्रा और दुबई जा रहे हैं।
तो 81 में श्री गंगानगर आता है पहली बार रविंद्र कौशिक। आने के बाद भाई की शादी अटेंड करता है। अब घर वाले रविंद्र कौशिक के ऊपर प्रेशर डाल रहे थे कि तुम भी शादी कर लो, तुम बड़े हो। आखिर में रविंद्र कौशिक अपने फादर से ये बता देता है कि उसने शादी कर ली है, बट वो आधा सच बताता है। वो ये कहता है कि उसने दुबई में एक लड़की है, बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली की, उससे शादी की है और साथ में ये भी बताता है कि उसको अब एक बच्चा भी होने वाला। तब तक ये अरीब जो है वो पैदा नहीं हुआ था, माँ प्रेग्नेंट थी। तो घर वालों को बड़ा सदमा लगता है कि एक तो बेटे ने बिना बताए हुए शादी कर ली, फिर ये और भी पता चलता है कि अब बच्चा भी होने वाला है। खैर, ख़ास तौर पर फादर को, लेकिन फिर भी वो लोग किसी तरह मान जाते हैं। शादी ख़त्म होती है, उसके बाद 1981 में ही रविंद्र कौशिक अपने घर से विदा लेता है कि वापस दुबई जा रहे हैं। उसके बाद वो वहाँ से निकल लेता है और फिर pakistan पहुँच जाता है उसी रूट से, वाया सऊदी और दुबई। पता नहीं चलता किसी को कि वो हिंदुस्तान आया था। 81 में उस शादी को अटेंड करने के बाद उस फैमिली से, अपने घर वालों से रविंद्र कौशिक की वो आखिरी मुलाकात थी। इसके बाद रविंद्र कौशिक की कभी अपने घर वालों से मुलाकात नहीं हुई। pakistan जाने के बाद वो अपनी जासूसी के काम में लग जाता है, जितनी इन्फॉर्मेशन है वो सारा भेजता रहता है। उसके काम से राव बहुत खुश, उसके बहुत सारे इन्फॉर्मेशन बहुत काम की, बल्कि कहते हैं कि उस रविंद्र कौशिक की कई ऐसी जानकारियाँ थी जिसकी वजह से हमारे कई जवानों की जान बची है, आ, क्योंकि उनके पास इन्फॉर्मेशन कुछ और थी, वो कहीं और जा रहे थे मिशन पे और एंड टाइम पे इन्फॉर्मेशन आई, वो बड़ा कारगर साबित हुआ। तो ये सारी चीज़ें थी जिससे रविंद्र कौशिक का एक तो दबदबा बढ़ा, रॉ खुश खुश थी बहुत, और पाकिस्तानी आर्मी में जिस तरीके से वो मेजर था उसके बाद ये था कि और ऊंचे पद पे जाएगा, और बड़ा मतलब एक एक पूरा प्लेटफॉर्म सज चुका था जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आने वाले दिनों में भी मिल सकती थी। लेकिन ये सिलसिला चलता तभी एक अजीब सी चीज़ होती है। 83 तक, 1983 तक रविंद्र कौशिक सारे इन्फॉर्मेशन देता रहा और कभी किसी को शक तक नहीं हुआ। पाकिस्तानी, जबकि पाकिस्तानी आर्मी में भी अपने लोगों की भी जासूसी की जाती है, उन पर नज़र रखी जाती है, और जिस तरीके का काम था, जिस तरीके के इंफॉर्मेशन, डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज़, सीक्रेट, वो सारी वहाँ से लेना भेजना, लेकिन कभी भी अपने पूरे करियर में रविंद्र कौशिक एक बार भी पकड़ा नहीं गया, न किसी को शक हुआ। लेकिन 83 में किसी और की गलती की वजह से रविंद्र कौशिक का भांडा फूट जाता है। होता यह है कि रॉ एक और एजेंट को जो पंजाब का रहने वाला था उसे pakistan भेजती है।
उसका भी नाम और पहचान सब बदला हुआ था। उसका नाम रखा गया था इनायत मसीह। ये पंजाब का रहने वाला था और RAW का एजेंट, और ये शॉर्ट टर्म पे एक मिशन पे भेजा गया था। तो इनायत मसीह को 1983 में अप्रैल का महीना था, इसे बताया गया कि हमारा वहाँ पे हमारे एक एजेंट हैं जो पाकिस्तानी आर्मी में है और उनका नाम नबी अहमद शाकिर है। तो उन तक एक डॉक्यूमेंट्स पहुंचाना था और कुछ मैसेज देना था। तो इनायत मसीह को इस डॉक्यूमेंट्स कागजात के साथ pakistan भेजा गया। कराची में इनकी मुलाकात होनी थी नबी अहमद शाकिर से, लेकिन बदकिस्मती से इनायत मसीह जब pakistan बॉर्डर पार करता है तो बॉर्डर के पास ही उसे पाकिस्तानी आर्मी गिरफ्तार कर लेती है। उसके बाद टॉर्चर किया जाता है। टॉर्चर करने के बाद इनायत मसीह टूट जाता है और वो सच बता देता है कि वो पूछा जाता है यहाँ क्यों आए, किससे मिलने आए। तब उसने पहली बार बताया पाकिस्तानी आर्मी को <coughs> कि मुझे कराची में अपने एक एजेंट से मिलना है। उस एजेंट का नाम नबी अहमद शाकिर है और वो पाकिस्तानी आर्मी में है। ये सुनकर पाकिस्तानी सेना के पांव तले से ज़मीन खिसक जाती है कि हमारे ही आर्मी में एक बंदा है जो इंडिया का जासूस है। और तो और इनायत मसीह असली नाम भी बता देता है कि नबी अहमद शाकिर नहीं, उसका असली नाम ravindra kaushik है। इस जानकारी के बाद पाकिस्तानी सेना एक चाल चलती है। वो इनायत मसीह को अपने साथ ले जाकर कराची लेके पहुंचती है और उससे कहती है कि तुम्हारी जिस दिन मुलाकात फिक्स है, जो टाइम फिक्स है, तुम उस जगह जाओगे और ये डॉक्यूमेंट्स लेकर जाओगे। कराची के जिन्ना गार्डन में इन दोनों की मुलाकात फिक्स थी। फ्राइडे का दिन था, जुमा के दिन में गार्डन में भीड़ बहुत कम होती है। 1983 अप्रैल का महीना, सुबह करीब साढ़े सात बजे के आसपास इनायत मसीह जिन्ना गार्डन पहुंचता है कराची के। तय वक्त पर वहाँ नबी अहमद शाकिर गार्डन में पहुंचते हैं। दोनों एक बेंच पे बैठते हैं। इसके बाद जैसे ही, और इस तरीके से बातचीत होती है कि जैसे दो सुबह सुबह जो वॉक करने आते हैं, टहलने आते हैं, वैसे लोग हैं, अनजाने लोग हैं। और वो उन्हें कागजात, एक डॉक्यूमेंट्स देता है। जैसे ही ये डॉक्यूमेंट्स का आदान प्रदान होता है, पहले से उस गार्डन में ही पाक आर्मी के लोग छुपे हुए थे, वो अचानक आते हैं और चारों तरफ से नबी अहमद शाकिर को घेर लेते हैं। इसके बाद उसे गिरफ्तार करके ले जाया जाता है।
फिर जो जुल्म सितम का दौर शुरू होता है वो बेइंतहा। जासूसी की दुनिया में इस तरीके के जासूसों को खुलवाने के लिए, उनका ज़ुबान खुलवाने के लिए बहुत सारी तकलीफ़ें दी जाती हैं, जिनमें बर्फ़ की सिल्लियों पर लिटाना हो, इलेक्ट्रिक शॉक देना हो, आपके हाथ पैर बांध के इस तरह खड़ा करना हो एक एक हफ्ता तक कि आपको नींद तो आएगी लेकिन आप सो नहीं पाएंगे। आपको ऐसी अंधेरे जगहों पर रखना है कि आपको दस दस पंद्रह पंद्रह दिन ये पता नहीं चलेगा कि ये सुबह है या शाम है या दोपहर है, वक्त क्या हुआ है। भूखा रखना, प्यासे रखना, अजीब अजीब तरीके से टॉर्चर करना, ये सब कुछ किया गया नबी अहमद शाकिर उर्फ ravindra kaushik। बल्कि अब नबी अहमद शाकिर का यहाँ से किरदार ख़त्म हो जाता है क्योंकि ravindra kaushik की असलियत सामने आ चुकी थी। इस बीच जो अमानत पाकिस्तानी फ़ौज की जो बेटी जिसके साथ शादी की, उसे भी पता चलता है और पहली बार उसे पता चलता है कि जिसे उसने, जिसको अपना शौहर मानती है, वो दरअसल एक हिंदुस्तानी है और वो भी एक हिंदू है। वो एक ही बार जेल में मिलने के लिए आती है सियालकोट के अमानत, अपने बेटे को लेकर अरीब को, और उसके बाद उस मुलाकात के बाद दोबारा जब तक ravindra kaushik ज़िंदा pakistan की जेल में रहे कभी दोबारा मिलने नहीं आई। और ravindra kaushik ने अपने ख़त में लिखा भी था कि आ, मेरी वजह से उसकी ज़िंदगी जो है वो हराम हो गई। और ये भी था कि जब ये पता चला कि ये ravindra kaushik है और ये उसकी बीवी है, तो जाहिर सी बात है उस फैमिली के ऊपर भी जुल्म ढाए गए। तो ravindra kaushik के लिए उसकी बीवी और बच्चों को भी, बेटे को भी पाकिस्तानी आर्मी ने काफ़ी टॉर्चर किया था। इसके बाद खैर जुल्म सितम चलता रहा, लेकिन ravindra kaushik से लगातार यही पूछताछ हो रही थी कि उसने क्या-क्या इन्फॉर्मेशन लीक की है, क्या-क्या अब तक भेजा है। लेकिन वो इतना जीदार, इतना बहादुर, और उसे यही लग रहा था कि बस वो देश के लिए कर रहा है। उसने कभी अपनी ज़ुबान नहीं खोली, सारे जुल्म से है, सारे उसने टॉर्चर से है, लेकिन कभी आ, जिस तरीके से इनायत मसीह टूट गया फ़ौरन और उसने इस ravindra kaushik की सच्चाई बता दी। अगर इनायत मसीह ना जाता तो शायद ravindra kaushik पता नहीं मतलब कभी पकड़ा नहीं गया और शायद आगे भी ना पकड़ा जाता। लेकिन एक जासूस की गलती की वजह से दूसरा जासूस पकड़ा गया, लेकिन ravindra kaushik ने अपनी कसम नहीं तोड़ी, उसने कभी भी अपनी ज़ुबान से कुछ सच बोला नहीं, हाँ, बेशक मार खाता रहा। इसके बाद उसे सियालकोट, कभी कोट लखपत राय जेल, कभी मियाँ वाली जेल, इन सब जगहों पे अलग-अलग वक्त में रखा गया। फिर आर्मी कोर्ट में मुकदमा चला। मुकदमा चलने के बाद उसे फांसी की सज़ा सुनाई अदालत ने। इस बीच जब ये सब कुछ हो रहा था तब ravindra kaushik को लगातार ये उम्मीद थी कि भारत सरकार जो है उसे आज़ाद करा लेगी। उसकी एक वजह और भी है कि अक्सर दो मुल्कों के बीच में होता है कि जब जासूस पकड़े जाते हैं तो जासूसों की अदला बदली भी होती है कि ठीक है, हमारे तीन जासूस मैंने पकड़े हुए हैं, तीन pakistan ने, तो मैं आपके तीन पाकिस्तानी जासूस को छोड़ रहा हूँ, आप हमारे तीन हिंदुस्तानी को छोड़ दें। तो ऐसा पहले हुआ है, अब भी होता है। तो इस बात की पूरी उम्मीद थी। तो उसने किसी तरह से जेल से भी अपनी महारत दिखाते हुए रविंद्र कौशिक ने ख़त लिखे भारत सरकार को और अपने घर पे। इधर घर वालों को उसके बाद से, दुबई के बाद से, जो शादी के बाद गया, कोई अता पता कुछ था नहीं जब से गिरफ्तारी हुई। एक दिन अचानक इनलैंड लेटर तब हुआ करता था, वो नारंगी ब्लू कलर का, वो ख़त आता है घर पे श्री गंगानगर में। वो ख़त रविंद्र कौशिक के फादर के हाथ में लगता है, वो पढ़ते हैं और उसमें पहली बार लिखा था कि वो pakistan की जेल में है और उसे फांसी की सज़ा हो गई है और वो भारत सरकार और मीडिया इन लोगों से बात करें, मेरी रिहाई मुमकिन है। लेकिन यह ख़त पढ़ने के बाद ही रविंद्र कौशिक के फादर की डेथ हो जाती है और ये बात घर में किसी और को पता ही नहीं चलती है, ना उनकी वाइफ को, ना बहनों को, ना भाई को। और वो ख़त तुड़ा मुड़ा उसी घर में पड़ा हुआ था और ख़त उर्दू में लिखा गया था और ये उर्दू उस घर में सिर्फ रविंद्र के फादर को आती थी। उनकी मौत के कुछ दिन के बाद अचानक घर के एक मेंबर की नज़र उस इनलैंड लेटर पे पड़ती है, वो उठाते हैं, देखते हैं उर्दू में, तो फिर फिर गंगानगर में ढूंढा जाता है, किसी उर्दू पढ़ने वाले को बुलाया जाता है और वो फिर पूरा ख़त का मजमून पढ़ता है। तब पता चलता है इन्हें कि रविंद्र कौशिक pakistan की सियालकोट जेल में है और उसे फांसी की सज़ा हुई। इसके बाद फैमिली वाले दिल्ली दौड़ते हैं। हाँ, उस ख़त में ये भी था कि दिल्ली में होम सेक्रेटरी से बात करें। ये लोग आते हैं, होम सेक्रेटरी हर जगह से मिलते हैं, लेकिन गवर्नमेंट जो है, भारत सरकार हमारी, रविंद्र कौशिक की किसी भी तरीके से मदद करने से इनकार कर देती है और अपना पल्ला झाड़ लेती है। वो जो शुरुआत में थी कि जासूस की दुनिया वही है कि जब तक आप काम के हो तब तक काम के हो, आप पकड़े गए तो हमारा आपसे कोई लेना देना नहीं है। ये एक बहुत ही अजीब सी चीज़ है, लेकिन यही सच है। तो भारत सरकार कोई मदद नहीं करती। धीरे धीरे ख़त आता रहता है और उस ख़त में, एक ख़त में रविंद्र कौशिक ने ये तक लिखा था कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि मेरे देशभक्ति का सिला मुझे ये मिलेगा। अगर मैं अमेरिका का एजेंट होता तो मुझे तीन दिन के अंदर अमेरिका छोड़ा कर ले जाता, लेकिन यहाँ पे मैं सालों से पढ़ा हूँ और मेरी ही सरकार मेरी कोई सुध नहीं ले रही। शायद मैं अब उनके किसी काम का नहीं हूँ, लेकिन जो मैंने वादा किया था मैं तोड़ूंगा नहीं। मैंने आज तक कभी कोई राज उगले नहीं है, ना बताऊँगा, चाहे जान दे दूँ। इस बीच में जब सियालकोट जेल में ravindra kaushik बंद थे, तभी दो और जासूस पकड़ाए थे, एक करामत राही और एक गोपाल दास। जासूसी के इल्ज़ाम में ये भी पकड़े गए थे। तो ये भी ये वहाँ पहुँचते हैं तब इन्हें पता चलता है ravindra kaushik के बारे में। और ravindra kaushik की तब तक थोड़ी सी हालत ख़राब होने लगी थी, तबीयत ख़राब थी, टॉर्चर की वजह से अंधेरे में खाना नहीं मिलना, तो उन्हें टीबी की बीमारी हो गई, हर वक्त सांस फूलना, खांसना। तो कहते हैं कि इस जेल में ही मुलाकात हुई थी और करामत राही वो जासूस है जिसे रिहा कर दिया गया था बाद में, वो हिंदुस्तान लौटे और उन्होंने पूरी ravindra kaushik के आखिरी वक्त के जेल की कहानी भी सुनाई है। तो ravindra kaushik ने बाकायदा कुछ ख़त भी दिए और अपनी बीवी और बेटे के फ़ोटो भी दिए थे करामत राही को कि अगर वो कभी हिंदुस्तान लौटें तो ये उनके फैमिली को ज़रूर दें ताकि अगर कभी बेटा हिंदुस्तान आए तो वो पहचान ले। तो करामत राही तो खैर नसीब वाले थे, हिंदुस्तान लौट आए जासूस अपने। लेकिन 16 साल तक, हाँ, इस बीच में फिर पाकिस्तानी कोर्ट में अपील हुई फांसी के ख़िलाफ़, तो सुप्रीम कोर्ट ने इस फांसी की सज़ा को उम्र कैद में तब्दील कर दिया और 25 साल की उम्र कैद कर दी थी। और तब तक ravindra kaushik अलग-अलग जेलों में इधर से उधर रहे, हमेशा टॉर्चर किया गया, लेकिन लास्ट में ख़ुद उनकी सेहत ख़राब हो गई। एक ख़त में उन्होंने अपने घर वालों से कहा था कि मुझे बहुत सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है, मुझे टीबी हो गई और pakistan में टीबी की दवा नहीं है, तो आप दवा अगर भेज दें। घर वालों ने किसी तरह से यहाँ से दवा भी भिजवाया। पहली बार ravindra kaushik को अपने फैमिली के बारे में भी pakistan के सियालकोट जेल में तब पता चला जब वहाँ पे एक रेडियो प्रोग्राम आया करता था pakistan में, मिट्टी की खुशबू करके ये शो हुआ करता था और ये शो जो है वो जेल के कैदियों को भी सुनाया जाता था। तो किसी तरीके से ravindra kaushik ने यहाँ पे भी अपनी जासूसी का हुनर दिखाया और उन्होंने ये मैसेज बाहर तक भिजवाया कि एक बार आ, कोई मेरी फैमिली का इस रेडियो के ज़रिए प्रोग्राम में आए और अपनी जानकारी दे। तो ये फिर तब उस प्रोग्राम के ज़रिए पता चला था कि रविंद्र के को पहली बार पता चला कि उनके फादर की डेथ हो गई है, फैमिली अब जो है उसकी हालत बिगड़ गई है और पूरी फैमिली श्री गंगानगर से जयपुर शिफ्ट कर गई है। तो ये सारी चीज़ें पता चली। 16 साल जेल में अलग अलग बिताते बिताते और टीबी की बीमारी की वजह से फिर दिल की बीमारी हो गई। 2001 नवंबर में मुल्तान जेल में ravindra kaushik की मौत हो जाती है। 16 साल तक वो भारत सरकार से लगातार गुजारिश किया, पूरी परिवार कोशिश करती रही, सरकार के पास इस दौरान में अलग अलग सरकारें आईं, लेकिन किसी ने भी ravindra kaushik को pakistan से वापस हिंदुस्तान लाने की कोई ईमानदारी कोशिश की ही नहीं। और एक जासूस जिसने अपनी ज़िंदगी इस देश के लिए कुर्बान कर दिया, जिसे मालूम था कि वो pakistan नहीं बल्कि मौत के मुंह में जा रहा है, क्योंकि जासूस कब कहाँ पकड़ा जाए, कब भेद खुल जाए मालूम नहीं, लेकिन उसने देश के लिए न सिर्फ ravindra kaushik से नबी अहमद शाकिर बना और pakistan में ही जाकर रहा, कभी उसने अपना मुंह नहीं खोला। और जब पकड़ा गया तो उसे उम्मीद थी कि जिस देश के लिए वो कर रहा है वो देश उसके साथ खड़ा होगा, उसे बचाएगा, लेकिन उसे किसी ने बचाया नहीं। और आखिर में 2001 में मुल्तान में मौत हो गई। उसकी मौत के बाद मुल्तान जेल के पीछे ही ravindra kaushik को दफना दिया गया, क्योंकि वहाँ पे उस हिसाब से, पाकिस्तानियों के हिसाब से वो नबी अहमद शाकिर था, ravindra kaushik नहीं, और इसीलिए उसको मुस्लिम तरीके से दफना दिया गया। मरने से 3 दिन पहले आखिरी ख़त ravindra kaushik ने अपने घर वालों के लिए लिखा था और वो ख़त उन्हें मिला भी, और उस ख़त में शिकायत यही थी कि जिस देश के लिए मैंने इतना कुछ किया उस देश के शायद अब मैं किसी काम का नहीं हूँ, इसीलिए उन सब ने मुझे छोड़ दिया। और ravindra kaushik वापस ज़िंदगी में कभी जिस ज़मीन की हिफाजत के लिए वो दूसरे मुल्क गया, उस ज़मीन की मिट्टी भी उसे नसीब नहीं हुई और उसे pakistan की सरज़मीन में ही दफन होना पड़ा। कहते हैं कि जासूसी की दुनिया में, ख़ासतौर पर हमारे हिंदुस्तान में, उससे जियाला, उससे दिलेर, उससे ज़्यादा ज़हीन दूसरा कोई, दूसरी कोई मिसाल नहीं मिलती जो दुश्मन मुल्क में घुसकर दुश्मन की सेना में घुस जाए और बाकायदा वहाँ नौकरी करे, मेजर तक बन जाए। लेकिन ऐसे महान, ऐसे बहादुर जासूस <coughs> का ऐसा अंजाम, ये सवाल खड़े करता है कि क्या हम लोग उसके लिए कुछ कर नहीं सकते थे, क्या सरकार कुछ कर नहीं सकती थी? ऐसे बहुत सारे पाकिस्तानी जासूस भी थे यहाँ पे, अदला बदली हो सकती थी, बातें हो सकती थी, शर्तें हो सकती थी, लेकिन ये चीज़ें नहीं हुई। और वो जो है उसको हिंदुस्तान की मिट्टी तक नसीब नहीं हुई। आ, उसके फैमिली के लोग आज भी हैं, आज भी उनकी शिकायत सरकार से है कि अगर सरकार चाहती तो ravindra kaushik हिंदुस्तान लौट सकता था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हाँ, ek tha tiger और tiger zinda hai जैसी फिल्में बनाकर ravindra kaushik को दोबारा इस देश ने ज़रूर याद किया, लेकिन ऐसी याद का क्या मतलब, ये मतलब मुझे भी समझ में नहीं आता। तो ये थी पूरी कहानी। अब मैं आगे सवाल जवाब लूँ उससे पहले आज एक ख़ास मेरे पास फरमाइश आई है <coughs> आसिम दीपक और वर्णिका जो हमारी crime tak की इनकी तरफ से, और कि दिल्ली तक एक और हम लोगों का चैनल है काफ़ी वक्त से है, और इन लोगों की सबकी शिकायत ये है कि मैंने कभी दिल्ली तक के लिए आप लोगों से कुछ कहा नहीं, कोई गुजारिश नहीं की। तो एक दिल्ली तक चैनल है, जिन लोगों ने हमारे crime tak के फैमिली के लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, बल्कि ज़्यादातर ने नहीं किया है, तो हो सके तो आप लोग दिल्ली तक ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इसके दिल्ली तक की फैमिली को भी बड़ा कीजिए, तो अच्छा लगेगा, खुशी होगी। तो दिल्ली तक है, यूट्यूब पर आप जाएंगे और दिल्ली तक आप सर्च करेंगे और इसको आप सब्सक्राइब करेंगे तो सभी को खुशी होगी। ये आपसे रिक्वेस्ट थी और अब आगे सवाल लूँ उससे पहले, जब ये टीज़र गया उसके बाद कुछ मेल आए थे, सवाल ravindra kaushik से जुड़ा हुआ। एक सवाल है मिस्टी का। मिस्टी ने ये पूछा है कि ravindra kaushik ने जब pakistan में पहुंच के शादी की थी तो क्या वो RAW के कहने पे की थी या सच में इश्क हो गया था इसलिए शादी की थी या फिर पेशे की मजबूरी थी? तो मैंने शुरू में ये कहानी में आपको बताया था कि ऐसा होता है अक्सर आपको अपनी पहचान कायम रखने के लिए कि वहाँ के लोगों से घुल मिल जाएं, समाज में घुल मिल जाएं। लेकिन ravindra kaushik ने ये दोनों वजह से की थी। एक तो उसको अमानत से प्यार हो गया था इसलिए उसने शादी की, दूसरा इस शादी से जो है उसको फ़ायदा भी मिला कि वहाँ लोगों का शक दूर हो गया। तो ये एक सवाल था। अब आसिम बताओ।
सर एक सवाल जो काफ़ी लोगों का है कि रविंद्र इनकी डेथ के बाद इनकी बीवी और बच्चे का क्या हुआ?
हम्म। ये बहुत सारे लोगों का सवाल है कि रविंद्र की मौत के बाद बीवी और बच्चे का क्या हुआ। आ, मैंने आपको जैसा कि बताया था कि सियालकोट जेल में गिरफ्तारी के बाद सिर्फ एक बार अमानत मिलने आई थी ravindra kaushik से, और ravindra kaushik ने बाकायदा ये भी कहा था कि मैंने तुमसे भी झूठ बोला, लेकिन वो मजबूरी थी। उसके बाद कभी नहीं आई। बीवी और बेटे दोनों आज भी pakistan में हैं। और अब तो वो जो ravindra kaushik का बेटा है वो काफ़ी बड़ा भी हो गया होगा, आ, लेकिन बस ये है कि pakistan में वो कभी हिंदुस्तान नहीं आए, ये फैक्ट है।
सर हिमांशु ओझा हैं, वो बोल रहे हैं कि सर स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर क्या है अगर कोई स्पाई पकड़ा जाता है दोनों कंट्रीज में कहीं पर भी, या इंडिया का पकड़ा जाता है pakistan का पकड़ा जाता है?
हम्म, हम्म। आ, हिमांशु, सिंपल सी एक चीज़ है कि जब जो जासूसी की दुनिया है इसमें एक फैक्ट तो ये है कि चाहे वो कोई भी कंट्री हो, जैसे ही आप एक बार पकड़े गए आपका भेद खुल गया, तो ये पहले से होता है कि हम आपको ओन नहीं करेंगे, हम ये नहीं कहेंगे कि आप मेरे आदमी हैं। और ऐसे बड़े किस्से हैं। एक बहुत पहले भी मैंने एक शो किया, एक प्रिंस नाम के भी जासूस की कहानी मैं आपको किसी दिन सुनाऊंगा। वो 26 साल तक pakistan की जेल में रहा, उसने मुस्लिम लड़की से शादी की, उसके बच्चे हुए, और वो भी हिंदू, लेकिन वो मुस्लिम बना। और वापस जब वो आता है तो RAW उसको एक्सेप्ट करने से मना कर देती है, और इसीलिए मैंने वो ये स्टोरी उस वक्त की थी। और लेकिन उसके पास कई पुख्ता सबूत थे कि हाँ, उसको तो ये लड़ाई ये थी कि RAW के एजेंट कोई उसको मानने को तैयार ही नहीं था। लेकिन बाद में वो इसने सारे जो प्रूफ उसने दिए, बाद कोर्ट में मामला गया, फिर कोर्ट के ऑर्डर के बाद उसे बाकायदा कंपनसेशन मिला करीब 40-50 लाख रुपए, और मुआवजा मुआवजा मिला। तो जब मुआवजा मिला था, मुझे आज भी याद है कि प्रिंस यहाँ नहीं, वो वीडियोकॉन टावर में जब हमारा दफ्तर था तब मिठाई लेकर आए थे। इधर काफ़ी वक्त से उनसे मेरा मतलब संपर्क नहीं है, बट मैं अब पता करता हूँ कि वो हैं कहाँ। तो आमतौर पे जो जासूस पकड़े जाते हैं उसके बाद यही होता है कि हम आपको नहीं जानते। लेकिन कई मामलों में ऐसा होता है कि चूँकि हर मुल्क में जासूस पकड़े जाते हैं तो कई बार अदला बदली होती है, कुछ शर्तों के साथ होता है, तो एक दूसरे को छोड़ देते हैं। ऊपरी लेवल पे अगर गवर्नमेंट कोशिश करती है तो भी कई बार छुड़ा कर ले जाती है। तो ऐसा नहीं है कि आप छुड़ा नहीं सकते हैं, बट ये है कि कब किसे छुड़ाना है ये सरकार ही तय करती है।
सर एक कूल कूल हज, कूल हज, कूल हजारा करके अकाउंट है, वो बोल रहे हैं कि सर ravindra kaushik pakistan में RAW agent बनकर गया था, ऐसे ही क्या इंडिया में भी दूसरे देश के एजेंट रहते हैं?
हम्म हम्म। जिस तरीके से ravindra kaushik को हम लोगों ने pakistan भेजा था, आ, उसी तरह से सिर्फ ये नहीं कि हमने pakistan भेजा, pakistan भी यही काम करती है। आईएसआई के बहुत सारे एजेंट हैं जो भेजती है अलग अलग, जैसे स्लीपर सेल जो होते हैं, ऐसे लोग बड़े ख़तरनाक होते हैं जो स्लीपर सेल टाइप के होते हैं। वो करते क्या है कि वो आते हैं और आपके इलाके में, आप ही के पड़ोस में भी आके रहने लगेंगे, बिल्कुल उसी देश की नागरिकता, पहचान, नाम, सब कुछ, रहन सहन, उठना बैठना, खाना पीना, हर चीज़। तो उनको पकड़ पाना मुश्किल काम होता है, लेकिन कब कब जब जब उनकी ज़रूरत होती है तब उनसे वो, वो काम लिया जाता है। तो हर मुल्क में ऐसा है, हर देश के साथ ऐसा है कि वो अपने अपने लोगों को दूसरे कंट्री में फिट करते हैं, क्योंकि इन्फॉर्मेशन आप कहाँ से निकालेंगे। हाँ, एक और लेवल पे भी होता है कि उस मुल्क के ही कुछ लोगों को आप अपने साथ मिला लें, पैसे से, लालच से, किसी और चीज़ से, तो ये भी तरीका अपनाया जाता है।
अ, सर एक विली रॉन्ग करके अकाउंट है, सर वो बोल रहे हैं कि आपको नहीं लगता सर इससे ज़्यादा क्या बुरा हो सकता है कि जब भारत माँ के सपूत ही उम्मीद छोड़ दें कि भारत सरकार कुछ कर सकती है।
हम्म, हम्म। आप बिल्कुल बुरा, मैं मतलब ravindra kaushik के लिए नहीं बल्कि पूरी फैमिली के लिए और बल्कि जासूसी दुनिया में जो लोग हैं, मैं उन सब के लिए इस चीज़ को लेकर बड़ा बैड फील करता हूँ कि जो लोग इतना कुछ करते हैं उनके साथ कम से कम ऐसा सलूक नहीं होना चाहिए। अगर हम उन्हें बचा सकते हैं, उन्हें वापस ला सकते हैं, तो ये कोशिश होनी चाहिए, चाहे किसी भी फ्रंट पे हो। पर अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आने वाले टाइम में कौन ऐसा ravindra kaushik पैदा होगा जो सीना ठोक के कहेगा कि मैं जाऊंगा pakistan, मैं वहाँ से खबरें निकाल कर आपको दूंगा। जब इस तरह की चीज़ें या ऐसी कहानियाँ सामने आती हैं तो फिर लोग जाने से पहले दस बार सोचेंगे।
सर शमसवी के अकाउंट है, वो बोल रही हैं सर दिल्ली तक पे, दिल्ली तक भी आपका है पर आप उस पर जाते नहीं, आप जब आएंगे हम तभी उसको देखेंगे।
हम्म। <coughs> दिल्ली तक भी मेरा है, बिल्कुल ये फैक्ट है, बल्कि जितने भी तक हैं वो उन सभी से जुड़ा हूँ। <coughs> पर हाँ, दिल्ली तक की ये जो कंप्लेंट आई है बिल्कुल शमसवी के शिकायत जेन्युइन है। मैं दिल्ली तक पे शायद कभी मैंने कोई लाइव किया नहीं है कभी। एक्चुअली एक तो वजह यह है कि दिल्ली तक जो चैनल है वो थोड़ा डिफरेंट है, मतलब बाकी जितने तमाम न्यूज़ होते हैं वो होते हैं, और मैं एक क्राइम रिपोर्टर हूँ तो crime tak ही मुझे सूट भी करता है। लेकिन दिल्ली तक को कभी नज़रअंदाज नहीं किया है, ना ऐसा है कि वो सौतेला कोई सलूक करते हैं। बट आप लोग जुड़िए, मैं पक्का वादा करता हूँ बीच बीच में दिल्ली तक पे भी मैं अपनी झलक दिखाता रहूँगा।
अ, सर एक सर अभिषेक करण है, वो बोल रहे हैं कि crime tak पे मैं चाह, एक बार आप नालंदा यूनिवर्सिटी से कोई कहानी सुना दीजिए, क्योंकि काफ़ी दस दिन से सर ये एक ही सवाल ये चीज़ बोल रहे हैं।
हम्म, हम्म। <coughs> कौन है?
सर ये करण, अभिषेक करण है।
अभिषेक करण साहब, नालंदा यूनिवर्सिटी पे मुझे कोई कहानी याद नहीं आ रही है, लेकिन मैं इस पर एक बार रिसर्च करता हूँ और देखता हूँ, ढूंढता हूँ, निकालता हूँ, फिर बताता हूँ। एक मैं आगे बढ़ो, उससे एक सवाल और मैं मेल पे देख कर आ रहा था, दिव्यांशु राज थे शायद, क्योंकि ये सलमान खान की जो कहानी सुनाई थी उसमें एक कन्फ्यूज़न था कि सलमान खान अगर ज़मानत पर हैं तो वो हिंदुस्तान के बाहर कैसे जा सकते हैं, बाहर जाकर शूटिंग कैसे कर सकते हैं, और दूसरा ये कि अगर उन्हें सज़ा हो गई है तो ये ज़मानत कैसे है, ये पेरोल हो सकता है। तो यहाँ पे मैं आपको टेक्निकल चीज़ बता देता हूँ। लोअर कोर्ट ने सलमान खान को पाँच साल की सज़ा सुनाई। सलमान खान ने इस सज़ा के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट में अपील किया और साथ में ज़मानत मांगी। जब वो हाई कोर्ट पहुँचते हैं और उनको ज़मानत मिलती है तो हाई कोर्ट जो है लोअर कोर्ट के फैसले को अभी बदला नहीं है ना, उसका जजमेंट आया, लेकिन उसने उस फैसले को सस्पेंड कर दिया है। सस्पेंड का मतलब ये हुआ कि अब जब तक हाई कोर्ट का फैसला नहीं आएगा, लोअर कोर्ट का ये फैसला मान्य नहीं होगा। तो ऐसे सिचुएशन में फिर वो पेरोल नहीं होता, फिर वो बेल ही कहलाएगा। तो दो चीज़ की लोअर कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़, एक हाई कोर्ट ने उस फैसले को सस्पेंड कर दिया तब तक जब तक कि हाई कोर्ट अपना फैसला नहीं सुना देती, दूसरा उस ज़मानत दे दी, तो ज़मानत ही मिलेगी, पेरोल नहीं होगा। और नंबर तीन, उसके बाद कोर्ट के ऊपर है कि वो सलमान खान कहीं जाते हैं, इजाज़त देता है कि नहीं। तो जब भी सलमान खान शूटिंग के लिए बाहर जाते हैं, वो बाकायदा कोर्ट में कहते हैं कि उन्हें वहाँ जाना है, क्योंकि उनका पासपोर्ट भी कई फैसलों में ज़ब्त करवा दिया जाता है। लेकिन फिर पासपोर्ट उन्हें दिया जाता है और वो दिन बताते हैं कि मुझे अगर सपोज़ यूएस जाना है शूटिंग के लिए एक महीने के लिए, तो उनको कोर्ट को बताना पड़ता है कि मैं एक महीने के लिए जा रहा हूँ, तो कोर्ट उन्हें ज़रूरी इजाज़त देती है, उसके बाद ही वो जाते हैं। तो बिना परमिशन के आप देश के बाहर नहीं जाते वो।
सर वीरेंद्र कुमार का सवाल है कि जिन देशों से हमारे रिश्ते अच्छे हैं उन देशों में भी अगर हमारे जासूस पकड़े जाते हैं तो फिर उस पर क्या कदम उठाए जाते हैं?
आप वीरेंद्र कुमार जी, यहाँ पे आपका सवाल थोड़ा अच्छा लगा, इसलिए अच्छा लगा कि ये एक टेक्निकल सवाल आ गया कि जिन देशों के साथ हमारे रिश्ते अच्छे हैं वहाँ हमारे जासूसों की क्या हालत होती है। आमतौर पर जिन देशों से हमारे रिश्ते अच्छे हैं वहाँ पे अदला बदली थोड़ी आसान हो जाती है। अब जिनके ख़िलाफ़, मतलब जिनसे रिश्ते हमारे बड़े ख़राब हैं, तो वहाँ तो जाहिर सी बात है कि इतनी आसानी से होगा नहीं। तो उन देशों में जहाँ नॉर्मल चीज़ें हो रही हैं, नॉर्मल रिश्ते हैं, बस कुछ इधर उधर के इन्फॉर्मेशन आ रहे हैं, तो ऐसी जगह पे एक जासूस अगर पकड़ा भी जाता है तो उसे वहाँ से निकालना आसान होता है बनिस्बत इसके कि pakistan से हमें निकालना या pakistan के लिए हिंदुस्तान से उनके अपने लोगों को निकालना।
सर सतीश मेहता जी बोल रहे हैं कि सर शहीद रविंद्र कौशिक जी को लाने के पीछे पॉलिटिक्स या गवर्नमेंट की मजबूरी? सतीश मेहता।
सतीश मेहता जी, इसमें आपने जो बोला कि न लाने के पीछे पॉलिटिक्स थी या फिर कुछ और मंशा, जो एक ख़त लिखा था ravindra kaushik ने जेल से, आ, कोट लखपत राय जेल से लिखा था अपने फैमिली को, उसमें लिखा था कि ये मुझे इसलिए ये लाइन याद आ गई क्योंकि आपने शहीद ravindra kaushik कहा। उस ख़त में लिखा था कि ravindra kaushik ने कि ना तो मैं शहीद हूँ और ना ही मैं ज़िंदा हूँ, जबकि वो ज़िंदा थे लेकिन तब लिखा था, और ये मेरी सरकार की वजह से है, मुझे उम्मीद नहीं थी कि ऐसा होगा। तो जाहिर सी बात है अगर सरकार कोशिश करती और जिस सरकार ने जिसे BLACK TIGER जैसा खिताब दे रहा हो, जिसने इतने बड़े बड़े काम किए हैं, उसको इस हाल पे छोड़ देना और उसके लिए कोई कोशिश ना करना, आ, वो कहीं से भी मुझे नहीं लगता कि जायज़।
सर दिव्यांशु राज जी पूछ रहे हैं कि इंदिरा गांधी ने उन्हें BLACK TIGER क्यों कहा?
आ, दो वजह से। एक तो ये कि BLACK TIGER इसलिए कहा था कि एक पहला जासूस था कि जो pakistan जैसे मुल्क में जिससे सबसे ज़्यादा रिश्ते हमारे ख़राब थे, 65 71 दो वॉर हो चुके थे, और उसी पाकिस्तानी आर्मी में घुसकर नौकरी करना और फिर मेजर के पद तक पहुंचना, तो ये पहली चीज़ थी। दूसरी, जो पाकिस्तानी एटॉमिक जो सेंटर था उसके बारे में कुछ ऐसी जानकारी दी थी। तीसरी एक जो मैंने आपको बताया था कि एक इन्फॉर्मेशन ऐसी थी जिसकी वजह से हमारे इंडियन आर्मी के कई लोगों की जान बच गई थी उस सिर्फ एक ख़ास सूचना के ऊपर। तो ये सारी चीज़ें जब पता चली थी तब इंदिरा गांधी ने पहली बार खिताब दिया था ravindra kaushik को BLACK TIGER का।
सर धीरेन्द्र सिंह पूछ रहे हैं कि सर इंडिया ये कैसे कंफर्म करता है कि ravindra kaushik, मतलब करता था कि ravindra kaushik जी ने जो जानकारी दी थी वो सही है, क्योंकि वो भी तो वहाँ एक मेजर थे और एक लड़की के प्यार में थे।
नहीं, यहाँ पे कि कैसे कंफर्म करते हैं ये देखिए, जो बेसिक पहला टारगेट था वो यही था, पहली चीज़ थी वो तो यही थी कि वो जासूस, वो भी RAW के, और आपको वहाँ पे जाके ये सब कुछ करना है। आपको अगर आर्मी भी ज्वाइन किया तो वो भी एक मकसद के तहत ज्वाइन किया गया, क्योंकि वहाँ घुसकर आप ज़्यादा ईजिली इन्फॉर्मेशन बाहर निकाल सकते हैं। शादी करने का जो, जो, जो रीज़न था वो मैंने आपको बताया। एक तो वैसे ही घुलने मिलने के लिए भी करते हैं, लेकिन ravindra kaushik एक जासूस के अलावा इंसान भी थे, उनके अंदर भी दिल है, धड़कता था, प्यार हुआ, शादी की। तो इन्फॉर्मेशन जो भी आई, जाहिर सी बात है वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे चेक भी होता था। और मैंने जैसे बताया कि एक बार आर्मी की जान बची, एटॉमिक सेंटर के जो इन्फॉर्मेशन थी वो बड़े काम आए, तो वो सारी चीज़ें थी जिसकी वजह से ही वो BLACK TIGER के ख़िताब तक पहुँचे थे।
सर हारिस हसन बोल रहे हैं कि उन्होंने कहीं पढ़ा है कि ravindra kaushik जो था बाद में पाकिस्तानी जासूस निकले बन गए थे, इसलिए RAW ने उनकी मदद नहीं की।
नहीं, ये गलत है हरिंदर साहब कि पाकिस्तानी जासूस बन गए थे, ये सारी र्यूमर है, और बल्कि ये कहीं भी इसका कोई फैक्ट्स और तथ्य है नहीं। हकीकत ये है कि जब पकड़े जाने के बाद 16 साल pakistan की जेल में रहे, इतना टॉर्चर, इतने ज़ख्म, इतने जुल्म झेला, उसके बाद बीमारी हो गई, टीबी, मदद मिली नहीं सरकार से, और आखिर में घुट घुट कर pakistan की जेल में उनकी जान चली गई। लेकिन आखिरी वक्त तक वो एक सच्चा हिंदुस्तानी, एक सच्चा हिंदुस्तानी सिपाही था।
और उसने वाकई देश के लिए बहुत कुछ किया, जिस जो भी कहा जाए बहुत कम है। आखिरी सवाल,
सर करण साहू पूछ रहे हैं कि वो जेल से लेटर कैसे भेजते थे जब वो विदेश जा सकते।
ये यहीं पे करण साहू साहब, यही यहीं पे मैंने शुरू में आपको कहा कि ये महारत थी कि जेल में रहते हुए भी ख़त हिंदुस्तान तक आते थे, क्योंकि आ, वो अपने वक्त से दौर के आगे के जासूस थे। रविंद्र कौशिक कहते हैं कि जेलर को और बाकी लोगों को भी वो कुछ कुछ घुमा फिरा कर अपने साथ मिला लिया करते थे। जो कमज़ोर कड़ी जहाँ दिखती थी उसी के ऊपर वो हमला करते और फिर उसको अपने साथ मिला लेते। तो कुछ लोगों की मदद से और मिली भगत से ही ये मैसेज और ख़त यहाँ तक पहुँचे, वरना तो हिंदुस्तान में पता भी नहीं चलता कि रविंद्र कौशिक कहाँ है, किस जेल में है, ज़िंदा भी हैं कि नहीं है। और दूसरी बात, जो आखिरी हमारे जो जासूस, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तानी जासूस और ये सब वाली बातें अफवाहें हैं, जो करामत राही और गोपाल दास जब ये पहुँचे थे और उस जेल के एक ही बैरक में ये आखिरी दिनों में रहे रविंद्र कौशिक के साथ, उसका हिंदुस्तान आए, हिंदुस्तान आकर उन्होंने पूरी कहानी बताई, बल्कि वो और कुछ ख़त लेकर आए उनके हाथ का लिखा हुआ उर्दू में ही, बेटे की तस्वीर लेकर आए थे करामत राही, हिंदुस्तान फैमिली को दिया। तो उनकी देशभक्ति पे और उस पर शक करना ही मुझे लगता है कि गुनाह है, वो हम कर ही नहीं सकते। खैर, ये थी पूरी कहानी। आज एक और ख़बर आपको बता दूं कि आज ये दिल्ली हाईकोर्ट ने एक खबर दी है कि जो तंदूर कांड का मेन आरोपी सुशील शर्मा, जो 26 साल तक तिहाड़ जेल में रहा, कहा गया है कि उसको फ़ौरन छोड़ दो, क्योंकि जो सज़ा हुई थी सुशील शर्मा को वो 20 साल की थी, लेकिन वो अपनी सज़ा से 6 साल एक्स्ट्रा सज़ा काट चुका है और बीच में ज़मानत पर भी आया था जब मैंने कहानी सुनाई थी <coughs> पेरोल पे, सॉरी। लेकिन आज हाईकोर्ट ने कहा कि उसे फ़ौरन जेल से रिहा कर दिया जाए। तो उसी तंदूर की पूरी कहानी जो है आज रात ग्यारह बजे आप वारदात में देख सकते हैं, अगर मौका मिले आपको। दूसरी चलते चलते फिर एक बार मुझे इधर से देखा जा रहा है तो मैं याद दिला दूँ, जो एक गुजारिश की थी आप लोगों से, चूँकि आप crime tak फैमिली के सब हिस्सा हैं, तो आपसे नहीं तो किससे कहूँगा कि दिल्ली तक ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, और जितने आप लोग हैं उसमें से आप आधे भी कर देंगे तो दिल्ली तक की तस्वीर एकदम बदल जाएगी। तो ज़रूर कीजिएगा। And thank you very much. कल आपसे मुलाकात होगी, कल सैटरडे है तो रिकॉर्डेड कहानी या लाइव कल दिन में डिसाइड करेंगे। तो कल आपसे मुलाकात होगी। अच्छे रहिए, अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। And thank you.